Hello students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में रामगुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो गुप्त काल के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है। पहले वाले वीडियोज़ को आप अच्छे से देखिएगा, सुनिएगा, और जो भी वीडियो हम लोग YouTube channel India old days पे बना रहे हैं वो सारे के सारे इतिहास विषय से संबंधित जो भी एग्जाम्स लगती हैं उन उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं रामगुप्त कौन था। समुद्रगुप्त तथा चंद्रगुप्त के बीच रामगुप्त नामक व्यक्ति ने शासन किया था। ठीक है, समुद्रगुप्त के दो पुत्र थे, रामगुप्त तथा चंद्रगुप्त। रामगुप्त बड़ा था, अतः पिता की मृत्यु के बाद वही गद्दी पर बैठा। वह निर्बल एवं कायर शासक था। उसके काल में शकों ने गुप्त साम्राज्य पर आक्रमण किया। रामगुप्त पराजित हुआ तथा एक अत्यंत अपमानजनक संधि करने के लिए बाध्य किया गया। संधि की शर्तों के अनुसार उसे अपनी पत्नी ध्रुवदेवी अर्थात ध्रुवस्वामिनी को शकराज को भेंट में दे देना था। ठीक है, अपने बचाव का कोई उपाय न पाकर रामगुप्त ने स्वीकार कर लिया। उसका छोटा भाई चंद्रगुप्त स्वभाव से बड़ा वीर तथा स्वाभिमानी था। उसे यह शर्त अपने कुल की मर्यादा के विपरीत लगी। उसने यह प्रस्ताव किया कि ध्रुवदेवी के वेश में ही में उसे ही शकपति के शिविर में भेजा जाए। उसका प्रस्ताव मान लिया गया। फलस्वरूप उसने शकपति की हत्या कर दी। इस कार्य से उसकी लोकप्रियता बढ़ी तथा रामगुप्त उतना ही निंदनीय होता गया। अपनी लोकप्रियता का लाभ उठाते हुए उसने बड़े भाई रामगुप्त की हत्या कर दी, उसकी पत्नी से विवाह कर लिया तथा गुप्त वंश का राजा बन बैठा। रामगुप्त की ऐतिहासिकता की जानकारी के साधन देखिएगा। साहित्यिक साधन तो विशाखादत्त कृत देवीचंद्रगुप्तम्, रामगुप्त की घटना का सर्वप्रथम उल्लेख विशाखादत्त की देवीचंद्रगुप्तम् नाटक में हुआ है। राजशेखर की काव्यमीमांसा में हुआ है। बाणभट्ट कृत हर्षचरित्र में हुआ है और भोज का श्रृंगारप्रकाश, शंकराचार्य कृत हर्षचरित की टीका, अबुल हसन अली का मुजलम मुजमल-उत-तवारीख, ये हैं साहित्यिक स्रोत जो रामगुप्त की ऐतिहासिकता की जानकारी हमें प्रदान करते हैं। अब देखिएगा अभिलेख, तो रामगुप्त का कोई अभिलेख नहीं मिलता, फिर भी राष्ट्रकूटवंश के तीन अभिलेखों संजन, काम्बे, संगली में परोक्ष रूप से देवीचंद्रगुप्तम् ना, नामक में उल्लेखित घटना की ओर संकेत किया गया है। संजन का लेख, यह लेख राष्ट्रकूट नरेश अमोघवर्ष प्रथम का है तथा इसकी तिथि आठ सौ इकहत्तर ईस्वी है। कांबे का लेख, यह लेख गोविंद चतुर्थ के समय का है। इसका समय उन्नीस सॉरी नौ सौ तीस ईस्वी है। संगली का लेख, यह लेख भी गोविंद चतुर्थ के समय का है। इसका समय नौ सौ तैंतीस ईस्वी है। दुर्जनपुर जो विदिशा में है का लेख। फिर आता है आपका मुद्राएं। तो हमने साहित्यिक स्रोत पढ़े, अभिलेख पढ़े, अब मुद्राएं हैं जिनसे रामगुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त मिलती होती है। दो जगहों से भिलसा तथा एरण से मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। ये मुद्राएं तांबे की हैं। भिलसा से छह सिक्के ऐसे प्राप्त हुए हैं जिनमें से एक जगह पर राजा का पूरा नाम रामगुप्त तथा शेष पर उसके नाम के कुछ अक्षर जैसे राम, मगु, गुप्त आदि हैं। बेसनगर जो विदिशा में के पास स्थित दुर्जनपुर नामक स्थान से तीन जैन मूर्तियां प्राप्त हुई हैं, जिनकी चरण चोटियों पर गुप्तकालीन लिपि में तीन लेख उत्कीर्ण हैं। इनमें महाराजाधिराज रामगुप्त नामक एक राजा का उल्लेख मिलता है। इन लेखों की लिपि समुद्रगुप्त के एरण तथा चंद्रगुप्त के उदयगिरी से प्राप्त लेखों में प्रयुक्त लिपि के ही समान है। अतः हम इस शासक की पहचान रामगुप्त से कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में यह भी स्वीकार करना पड़ेगा कि अपने वंश के शासकों के विपरीत रामगुप्त जैन मतानुयायी था और यही उसके सैनिक दृष्टि से निर्बल होने का कारण रहा होगा। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने रामगुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से हम आपको और भी वीडियो दिखाएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।